हेलो फ्रेंस आप सुभी का स्वागत है मेरे यूटूब चैनल मादग की दुनिया में और आज मैं बना रहे हूं अर्वी के पत्तों की सब्जी सबजी भी बना सकते हैं इसके पकोड़े भी बना सकते हैं आपका जी है जो बना सकते हैं चाय के साथ इसके पकोड़े भी बना के खा सकते हैं ये देखो मेरे पास अर्वी के पत्ते हैं अब इसको हम क्या करेंगे और ये मेरे पास बेसन है तो इसमें हम डालेंगे सारे मसाले मसाले में ये मेरी लाल मिर्च पाउडर और इसमें ये ये है धनिया पाउडर और इसमें डालेंगे हल्दी ये मैंने हल्दी डाल दिया और फिर इसमें डालेंगे थोड़ी सी अजमाइन अजमाइन टेस्ट के लिए अब हम इसका इसमें हलका हलका पानी डालके इसको गोलेंगे इसका गोल बनाएंगे कैसा गोल बनाएंगे ना ज़्यादा गाड़ा और ना ज़्यादा पतला इसमें बस इतना ही पानी डालके पहले इसको चिलाएंगे ठीके अब ये देखो मैं अर्वी के पत्तों को काट लूँगी ये मैंने अर्वी के पत्ते एक तरफ रख देती हूँ अब मैं इसको होल बना के आपको दिखाती हूँ कैसा होल बनाना इसका तो ये देखो मैंने इसमें सारे मसाले डाले हैं और इसमें मैं डालूंगी नमक, नमक अपने स्वाथ के अनुस्वारी डालें, कोई कम खाता है कोई ज्याधा खाता है इसलिए, देखो मेरा घूल हमें, न ज्यादा ठीक हो और न ज्यादा गाड़ा हो, इसमें थोड़ा सा पानी हम और डालेंगे, इसमें मसाले सारे मैंने डाले हुए, अब इसको हम लगाएंगे अपने, हमें ये पत्ता रखेंगे, पहले तो मैं इसको, ये मेरी रसोई का, जो सेल्फ है, इसको साफ है, इसलिए मैं इसके उपर ही, इसको मैं करके दिखा रही हूँ, ऐसे हमने इनको सब पत्तों के उपर, जो अगर आपको लगता है, इसके उपर ये डंडी से आती है, काली से इसको काट दो, और उसके बाद फिर हम इसको धीरे बेलन से फ्लेट कर लेंगे, ये देखो, और इसको फिर हम, अब ये देखो, मेरे पत्ते एकदम फ्लेट हो गए है, अब इनके उपर मैं लगाऊंगी, ये मैंने जो पेश्ट बनाते रखुआ और गैस के उपर चड़ा दूँगी, पानी, ये मैंने गैस के उपर पानी चड़ा दिया है, और जो ये मैंने पेश्ट बनाए है, इस पेश्ट को मैं ऐसे-ऐसे इसके उपर हातों से लगाऊंगी, इसको ऐसे-ऐसे लगाना है, और इसको हम क्या करेंगे अब, अब हम एक कुछ दीर ये दीरे, ऐसे इसको फोल्ड कर लेंगे, फोल्ड करने के बाद फिर हम इसके उपर हलका-हलका ये फिर से इसको लगा लेंगे, ये मेरा इसके उपर ये पेश्ट लगके त्यार है, अब इसको क्या करेंगे हम, एक पिलेट में रख लेंगे, तार के रख लेंगे, फिर आप ये वाला पत्ता फिर दुबारा से ऐसे इसके उपर लगाएंगे, ये देखो फ्रेंट्स मेरा पानी उबल चुका है, इसके उपर मैं रखूँगी ये कड़ाई, और इसके उपर मैं रखूँगी ये पत्ते, ये जो मैंने लगाया था, बे मैं जितने आते हैं, उतने ही रखने हैं, जादा फैलाने नहीं है, कि सारे दम ही रख दो, नहीं तो बिल्कुल बेकार हो जाएंगे, इसलिए इनको अब रख देंगे, आप पांच मिनट के लिए इनको डख के, ये देखो, जो अर्वी के पत्ते हैं, ये मेरे, बिल्कुल त्यार हो चुके, अब इनको मैं दीरे से प्लेट के अंदर निकाल लूँगी, और जो मेरे पत्ते रह गए, इनको भी ये मेरे दो पत्ते बच्चे हैं, अब मैं इनको भी इसमें रख दूँगी, ये देखो, फ्रेंट्स मैंने सारे पीस काटके रख लिए हैं, ये देखो मेरे, ये अर्वी के पत्तों की सबजी बना रही हो, ये देखो, ऐसे इसके अंदर से भी बेसन है, अगर आप इसके पकोड़े बनाना चाहते हो, तो इसके अंदर क्या करोगे, कि जो हमने बेसन प इसके बार फिर हम उसके पकोड़े बनाएंगे, और इसको अच्छे से फिर लगा के फिर भाप के अंदर रख के और उसको आप तलके खा सकते हो, इनको हम थिराई करके ऐसे भी खा सकते हैं, तलके भी खा सकते हैं, लेकिन मैंने बेसन सबजी की तरह बनानी है, मैंने सबज अब मैं इस पर खूंगी कड़ाई अब यह देखो हमने इसके अंदर डाला है और और यह देखो मैं सबजी के लिए डालूगी इसमें जीरा और उसके बार डालूनी में ये कड़ी पत्ता और उसके बार डालूनी में ये तमातर और तमातरों को भूननी के लिए इसमें मैं डालूनी थोड़ा सा नमक नमक थोड़ा सा देखके जालना है क्योंकि मैंने इसमें भी नमक डाला हुआ है इसलिए इसके उपर नमक थोड़ा अपने हसाब से डालें और इसको भूनने के लिए अब इसको अच्छे से भूनेंगे इसमें आप राई भी डाल सकते हूं, मैं राई नहीं डाल रही हूं, क्योंकि मुझे नहीं अच्छी लगती है राई, इसलिए मुझे अच्छा लगता हूं ये थोड़े से धनिया पते में काट लिए इसके अंदर मुझे ज्यादा कोई मसाले इसमें अपने हिसाथ से, क्योंकि मैंने मसाले उसके अंदर भी डाले हुए हैं, तो इसके लिए हम डालेंगे इसमें लाल मिर्ज पाउडर, थोड़ा हल्दी पाउडर, और थोड़ा धनिया पाउडर और इसके अंदर डालेंगे थोड़ी सी, कर्स करने के बाद में पसूरी मेठी अब मैं इसके अंदर डालूंगे थोड़ा सा ये, सॉप, इसके नहीं कच्छी आएगी इसके लिए और अब इसके अंदर हम ये डालेंगे जो मैंने ये पत्के रखे हैं इसको हम दिले से सबको डाल देंगे और अब इसको हम अच्छे से चलाएगे इसको इसको पांच मिनटी ही आपने इसको प्राई करना है और आप sueकी सब्जी बनके त्यारै आप डाल के साथ में, सब्जी के साथ में, तरी वली सब्जी के साथ में इसको हम दो दिन, तीन निन ख्रीज में भी रख सकते हैं ये खरावणी होगी यह सब्जी मेरी बन के तियार होगी गया अब मैं इसमें डालने ही थोड़ा सा यह हमारे पास चांट मसाला है गैस को बंद कर लेंगे और इसमें डालेंगे गैस यह चांट मसाला इसलिए इससे का और अच्छा तेश्ट आएगा और अच्छी लगी जाब हir स्टेश्ट करके इसकी आप बना गर कंद्ग हें. कि यह देखो मेरी सब्जी बन के त्यार रिष्टी सब्जी बनी है अहां क्या खुश्वू आ रही है बहुत टेश्टी सब्जी बनती है इसकी आप बनाएं और आज में आरहर की डाल के रेस्पी अच्छी लगती है तो लाइक से एरकेमेंड्स और सब्सक्राइब करना ना भ